क्या कहता है annual general meeting, annual general meeting को क्या क्या, क्या होना चाहिए। आपको सबसे पहले मीनिंग और पर्पस देखना है, क्या क्या सीखेंगे इसमें, क्या क्या रिक्वायरमेंट है। मीनिंग पर्पस मतलब what is the annual general meeting. आपको वैसे तो पता है कि what is the annual general meeting, लेकिन मैं बोल दूं लिख के दिखाओ तो नहीं लिख पाओगे आप, तो उसके लिए आपको पूरा थ्योरी पढ़ना पड़ेगा जो कि मैं नोट्स दूंगा, ठीक है ना। तो आपका सबसे पहले इसमें क्या सीखना है, इस चैप्टर में से क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मीनिंग, स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट मतलब लीगली क्या रिक्वायरमेंट है। स्टैच्यूटरी का मतलब होता है हमारा लीगल, क्या क्या लीगली चाहिए। अथॉरिटी, कौन बुलाएगा भैया मीटिंग को, कौन बुलाएगा इस मीटिंग को। Authority of the convey, convey का मतलब चलाने के लिए एनुअल जनरल मीटिंग को किसकी अथॉरिटी है, ये पढ़ेंगे इसके अंदर। टाइम एंड प्लेस, किस जगह का मीटिंग। तो मीटिंग प्लेस और टाइम की मैं बात करूं ना, अथॉरिटी की मैं बात करूं तो चार लोग अथॉरिटी होते हैं, डायरेक्टर भी हो सकता है, शेयर होल्डर भी हो सकता है और एनसीएलटी भी हो सकता है, यानी लॉ गवर्नमेंट कह लो एक तरीके से। ये तीन लोग मीटिंग बुला सकते हैं। टाइम प्लेस, जहां रजिस्टर्ड होता है ना कंपनी, रजिस्टर्ड ऑफिस जो होता है, जो एओए में रजिस्टर्ड ऑफिस था, उसी स्टेट के अंदर आपको कहीं ना कहीं मीटिंग बुलाना पड़ेगा। या तो अपने ऑफिस में बुला लो अगर जगह है तो, नहीं तो कहीं और आपको उसी आसपास के एरिया में बुलाना पड़ेगा। नोटिस का आपका टाइम प्लेस फिक्स है तो आपको नोटिस भी देना पड़ेगा। किसको नोटिस देना पड़ता है? सभी मेंबर को नोटिस देना पड़ता है, डायरेक्टर को नोटिस देना पड़ता है, चार्टेड अकाउंटेंट को नोटिस देना पड़ता है, कंपनी सेक्रेटरी को नोटिस देना पड़ता है। इन सभी को नोटिस देते हैं कि भैया इस दिन मीटिंग होने वाला है। और कितने दिन पहले नोटिस देना पड़ने पड़ता है? इक्कीस। जो सेक्शन एट कंपनी है उसकी में चौदह दिन का चलेगा। अगर आपने इक्कीस दिन से कम टाइम दिया है लोगों को बुलाने में और वो आए हैं मीटिंग में और उन्होंने ध्यान नहीं दिया, एक मेंबर भी बोलेगा भैया आपकी मीटिंग तो इनवैलिड है, बस मैं ये बताने के लिए आया था क्योंकि मुझे इक्कीस दिन नहीं मिले थे और आपके नोटिस के कितने दिन मुझे मिले, सिर्फ और सिर्फ उन्नीस दिन मिले थे, आपका मीटिंग इनवैलिड है। उस टाइम इस मीटिंग को कैंसिल करना पड़ेगा, सिर्फ एक मेंबर अगर ये बोल दे। लेकिन अगर उसी में बोले चल ठीक है भाई तेरी बात मान ली, नोटिस क्या है, इनवैलिड है, एक बार वोटिंग करा लेते हैं, वोटिंग करके सभी लोग बोलते हैं कि चलने दो भैया मीटिंग, क्यों खर्चा करोगे दोबारा, क्यों दोबारा हम कष्ट करेंगे, तो हम चलने देंगे। तो कम से कम पचानवे परसेंट मेंबर अगर बोलते हैं मीटिंग चलने दिया जाए, तो जो एक व्यक्ति बोल रहा था मीटिंग कैंसिल करो तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। पचानवे परसेंट ने बोल दिया चलने दो, चलने दो भाई मीटिंग, चाहे आपका शॉर्टर नोटिस भी हो, यानी इक्कीस दिन से कम का नोटिस हो। और सेक्शन एट के लिए चौदह दिन का वैलिड है कि चौदह दिन के अंदर भी आप बुला सकते हो। कौन सी थी सेक्शन एट में? एनजीओ वगैरह, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन कंपनी जो थी।
इसके बाद है डिफॉल्ट होल्डिंग मीटिंग। अगर आप डिफॉल्ट करते हो तो आपके ऊपर क्या लगाया जाएगा, फाइन लगाया जाएगा, पेनल्टी लगाया जाएगा, कंपनी को बंद कर दिया जाएगा। बहुत सारे प्रोविजन गिवन है जो कि अगर आप डिफॉल्ट करते हो, ठीक है। तो आप एनुअल जनरल मीटिंग में क्या क्या पढ़ोगे, मीनिंग पढ़ोगे, मीनिंग आपको पता ही है, अथॉरिटी कौन है, रिक्वायरमेंट क्या है। तो सबसे पहले देखिए मीनिंग क्या है। अगर हम मीनिंग की बात करें, मीनिंग की बात करें, एनुअल जनरल मीटिंग एजीएम कहता है meaning, annual general meeting is a regular meeting. सही बात है, रेगुलर होता है, रेगुलर का मतलब हर टाइम होता रहता है, हर साल होता है। Of the member of company which held annually, तो कब होता है ये, साल में एक बार। This meeting provide opportunity to the member, और ये मेंबर के पास अपॉर्चुनिटी है company review working of the company, यानी आप सब मेंबर हो, आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि कंपनी के काम काज को रिव्यू करो, अगर अच्छा लगे तो वोटिंग करके यस कर दो, अब खराब लगे तो नो कर दो। And, and express their view on the management of the company, और अपनी बातें रख भी सकते हो, ऐसे नहीं कि कंपनी में गए तो आपको चुपचाप बैठना होगा, नहीं, अपनी बातें बोलो, सुनेंगे वो chairman. The purpose of calling meeting, ordinary business dealing करने के लिए इस मीटिंग को बुलाया जाता है साल में एक बार। अब ऑर्डिनरी बिजनेस क्या होता है, प्रॉफिट एंड लॉस देना, डिविडेंड देना और ऑडिटर का अपॉइंटमेंट, ये सारी चीजें क्या है आपका ऑर्डिनरी। कहता है ordinary business of the meeting, the ordinary business consist, क्या क्या कंसिस्ट करता है, consideration of the financial statement, report, board of director, मतलब जो balance sheet P and L को कंसीडर करिए, ऑर्डिनरी बिजनेस ये होता है। दूसरा डिक्लेरेशन ऑफ डिविडेंड, हम इतना डिविडेंड दे रहे हैं इसका। Appointment of director who are retiring, एक डायरेक्टर चला गया, अब इसके बदले दूसरा डायरेक्टर होगा, क्योंकि परमानेंट डायरेक्टर कोई भी नहीं होता कंपनी के अंदर। Appointment the fixing of remuneration of the auditor of the company, एक ऑडिटर रखा है, इसका क्या रेम्यूनरेशन होगा, ये कौन सा बिजनेस है, ऑर्डिनरी। और जो नोटिस में आपको देंगे ना वही डिस्कस करेंगे। मैंने बोला चलो ये नोटिस में आ गया, मैंने बोला चलो यार बड़ी जल्दी मीटिंग खत्म हो गई, मैं सोच रहा हूं अब नाम भी बदल देते हैं, आप सब एक बार इस पे भी वोटिंग कर ही दो, आए हो तो नाम बदल देते हैं, कंपनी का नाम बदलने का सोचा है, और सोच रहा हूं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में एक ना सेक्शन भी डाल दे, एक क्लॉज और डाल देते हैं और कुछ काम बढ़ा रहे हैं, तो वैलिड है, तो ये वैलिड मीटिंग नहीं मानी जाएगी। यानी जो नोटिस में भेजा है उसी पे डिस्कस करना है। अगर आपके पास टाइम भी बच गया, इधर उधर की बात नहीं करना, दूसरे काम के लिए दोबारा नोटिस भेजिए और फिर मीटिंग बुलाइए आप, ठीक है। तो ये क्या था sir, meaning, meaning proper clear है, मीनिंग सिंपल है जो बातें कर रहे थे। अब आ जाता है रिक्वायरमेंट, कब मीटिंग को बुलाना है।
इसको अरेंज नहीं कर पाया मैं, चलो कोई नहीं, दो मिनट तो लग रहे हैं। कहता है स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट, मतलब लीगल क्या रिक्वायरमेंट है? कहता है स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट वन परसेंट कंपनी को नहीं बुलाना ये मीटिंग। अब वन परसेंट कंपनी में कितने लोग होते हैं? एक, वही अकेला डायरेक्टर, वही अकेला सब कुछ, तो किससे करेगा मीटिंग बेचारा? तो वन परसेंट कंपनी में ये मीटिंग नहीं बुलाना पड़ता। तो कहता है कि statutory requirement every company other than one percent company to call hold annual general meeting every year, section 96। 96 में जनरल मीटिंग की बात करता है एनुअल की। अब बात यहां पे ये आ जाती है कि पहली जनरल मीटिंग कब होगी। पहली जनरल मीटिंग, बात यहां पे आती है पहली जनरल मीटिंग। पहले लाइन पढ़ लेते हैं फिर इसको एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। The first annual general meeting of company must within a nine month, नौ महीने के अंदर आपको पहली जनरल मीटिंग करनी है closing of the first financial year. मतलब सर सपोज करो आपका फाइनेंशियल ईयर कब से स्टार्ट होगा? हमेशा एक चार दो हजार तेईस, और जो खत्म हो जाएगा वो कब होगा? इकतीस तीन दो हजार चौबीस, ठीक है, खत्म हो जाएगा ये इकतीस तीन दो हजार चौबीस। अब ये फाइनेंशियल ईयर जो आपका खत्म हुआ है इसके बाद ठीक नाइन मंथ का मिलेगा आपको टाइम। अब नाइन मंथ क्या है? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। यानी पहली मीटिंग जो करोगे ना इसके ठीक खत्म होने के नाइन मंथ यानी इकतीस दिसंबर तक आपको मीटिंग बुला लेना है, पहली मीटिंग। उसके बाद तो आपको छह महीने का मतलब सितंबर तक बुलाना है। पहली मीटिंग में थोड़ा रिलैक्सेशन, क्योंकि पहली पहली कंपनी बनी है, बड़ी सारी काम करना पड़ता है। तो यही कह रहा है यहाँ पे, क्या कह रहा है? <coughs> कहता है कि first annual general meeting must be held within a nine month from the closing of first financial year. पहला फाइनेंशियल ईयर क्लोज होगा उसके नौ महीने के अंदर of the company. So it is not necessary to the company hold any annual general meeting. और उस टाइम पे एजीएम करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन, जिस साल इनकॉर्पोरेशन होता है उस साल एनुअल जनरल मीटिंग नहीं भी करेंगे तो चलेगा आपका, जिसे हम स्टैच्यूटरी मीटिंग के पहले बोलते हैं, उन्होंने ये प्रोविजन डाल दिया है। सब्सिक्वेंट जनरल मीटिंग, जो उसके बाद जो जनरल मीटिंग होगा हेल्ड बाय द कंपनी, हर छह महीने के अंदर करना पड़ेगा। तो पहली बार जो मीटिंग करेंगे वो मीटिंग नाइन मंथ में चलेगा, उसके बाद होगा तो हर बार विद इन सिक्स मंथ। मैंने तीस सितंबर बताया था, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तीस सितंबर छह महीने के अंदर बुला लो। अगर छह महीने के अंदर नहीं बुला पाए तो फाइन, पेनल्टी जो भी लगता है।
After the close of financial year, but if interval between the two annual general meeting more than 15 month, अगर आपका 15 महीने से ज्यादा गैप हो गया बुलाने में, इंटरवल किसमें, एक जनरल मीटिंग अब हुआ और दूसरा जनरल मीटिंग बाद में हुआ, तो दोनों जनरल मीटिंग मान लेते हैं एक जनरल मीटिंग हमने कब कर लिया था, मार्च में या फिर जून में कर लिया, दूसरा जनरल मीटिंग हम कर रहे हैं मान लेते हैं कि दिसंबर में, तो 15 महीने से अगर ज्यादा गैप हो जाता है मीटिंग में, तो ऐसे सिचुएशन में रजिस्ट्रार में however to any special resolution extend the time general meeting, यानी 15 महीने कैसे, 12 महीने फाइनेंशियल ईयर और 3 महीने के अंदर मीटिंग कर लो। लेकिन आपका हुआ क्या, कैसे, देखिए मान लेते हैं आपने कंपनी कब बनाया, 31/12, फाइनेंशियल ईयर कब खत्म होगा, 31/3, 6 महीने के अंदर मीटिंग बुला लेंगे आप, ठीक है, या 9 महीने में मीटिंग बुला लेंगे। तो मीटिंग मान लेते हैं कब बुला लिया आपने, 31/12, ये मान लेते हैं 2023 है और ये 2022 है, तो यहाँ से यहाँ तक टेन्योर गिनोगे तो 12 महीने ही हुए, और फिर दूसरी मीटिंग भी आपको इसके बाद बुलानी पड़ेगी फटाफट से इस फाइनेंशियल ईयर के खत्म होने के बाद। तो जो पहली जनरल मीटिंग होती है ना, उस जनरल मीटिंग में और दूसरी जनरल मीटिंग में कई बार गैप 15 महीने से कम का हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको 6 महीने यानी कुछ 3 महीने का एक्सटेंशन मिल सकता है, क्योंकि जनरल मीटिंग कितने में होना चाहिए, 12 और 6 18 में। लेकिन अगर गैप 15 महीने का आ रहा है तो आप रजिस्ट्रार से अप्रूवल ले लो, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके जो आपको 30 सितंबर दूसरी जनरल मीटिंग का डेट दिया गया उसको आप बढ़ा सकते हो, ये कहा गया है यहाँ पे। 15 days registrar may be however special resolution extend the within a meeting not being first annual general meeting shall be period exceeding कितने महीने कर देगा, 3 महीने। एक केस था B R Kundra versus motion picture के नाम से केस स्टडी आया था जीएम में, कहता है association of the gap between the two AGM can not be more than 18 महीने, के दो एजीएम के बीच में 18 महीने से ज्यादा का गैप नहीं हो सकता। When registrar has be ordered to permitted it, अगर रजिस्ट्रार ऑर्डर दे तो ये भी पॉसिबल हो सकता है। Non completion of the fine, मतलब अगर आप जेन्युइन रीजन दोगे ना कि सर अभी देखो दिक्कत हो गई, कोविड आ गया था, हमारा स्टाफ आया नहीं था, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन नहीं पाया है, आरओसी को लगेगा सही बात है, तो उस टाइम पे ना मीटिंग का डेट एक्सटेंड कर दिया गया था कि चलो और टाइम दे देंगे। यानी आपका no completion of the financial account along with any not to be a valid ground, अगर वैलिड ग्राउंड नहीं है तो एक्सटेंशन नहीं मिलेगा, अगर वैलिड ग्राउंड है तो एक्सटेंशन मिल भी सकता है और नहीं भी। फाइनेंशियल ईयर कब खत्म होगा, thirty first of the March every year. तो सिंपल सा स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट क्या है, पहली मीटिंग 9 महीने के अंदर फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद कर लीजिएगा, दूसरी मीटिंग हर 6 महीने के खत्म करने के बाद करिएगा। मोटी मोटी बातें यहाँ पे ये बोली गई है। अगला पॉइंट क्या है सर, अगला पॉइंट है अथॉरिटी।
अथॉरिटी की बात करते हैं। अथॉरिटी टू कन्वे, कन्वे का मतलब किसके पास पावर है, तो अथॉरिटी की बात करें, द पावर टू कन्वे मतलब चलाने का, एनुअल जनरल मीटिंग या बुलाने का, वेस्टेड दिया गया है टू बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। भैया डायरेक्टर को पावर है कि जनरल मीटिंग के लिए शेयर होल्डर को बुला लीजिए। दूसरा, इंडिविजुअल डायरेक्टर को भी पावर है, ऐसा नहीं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मतलब सभी मिलकर नोटिस दे, सिग्नेचर करें, एक डायरेक्टर भी कह सके। If no such power, sorry, एक तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, इंडिविजुअल डायरेक्टर को नहीं है, लेकिन कुछ केस में मिल जाता है वैसे पावर तो। आगे कहता है सेक्रेटरी कैन नॉट, यानी सीएस को भी ऐसा पावर नहीं है कि आप फटाफट से मीटिंग बुला दे, सिर्फ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, एनुअल जनरल मीटिंग को, without authority of the board. मतलब जनरल मीटिंग कोई भी बुला सकता है, लेकिन बोर्ड से पहले एक बार परमिशन ले लीजिए, फिर आप बुला लीजिएगा। इसके अलावा कौन-कौन बुला सकता है सर? मेंबर भी बुला सकता है। इसके अलावा क्या आप कौन-कौन बुला सकता है, मैं लिख देता हूं यहां पे। और कौन बुला सकता है? मेंबर बुला सकता है। और कौन बुला सकता है? एनसीएलटी भी बुला सकता है, अभी आगे देख लेंगे। ये सभी मीटिंग को बुला सकते हैं। लिखा क्या है? कन्वे मतलब जब स्टार्ट होगा तो किसके पास पावर है कन्वे एनुअल जनरल मीटिंग को करने के लिए, बुलाने के लिए, तो ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेनली आपको लिख के आना है। अगले पॉइंट पे आते हैं, टाइम और प्लेस क्या होगा। मैंने बताया टाइम क्या होगा, टाइम एंड प्लेस। टाइम जिस दिन छुट्टी ना हो 9 से 6 के बीच में बुलाइएगा। ऐसे आपने बोला 15 अगस्त को आ जाना भाई सुबह 10 बजे, तो नहीं, नेशनल हॉलीडे, हॉलीडे वाले दिन को छोड़कर 9 से 6 के बीच में आपको बुलाना होगा। कहता है company must call annual general meeting either the registered office, registered office पे बुलाए ऑफ द कंपनी और some other place within the city होना चाहिए in which the registered office of the company situated. यानी जिस सिटी में, मान लेते हैं दिल्ली में मैंने रजिस्टर करवाया है और हमारा पीतमपुरा में मान लेते हैं रजिस्टर्ड ऑफिस है, पीतमपुरा में जगह नहीं मिल रही तो मेरे को सीपी में जगह मिल गया तो सीपी में कर लेंगे, ठीक है ना। Section 96, however the annual general meeting unlisted company, अगर कोई ऐसा अनलिस्टेड कंपनी हुआ can be held anywhere in India, कहीं भी कर सकते हैं, कहीं भी, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, अगर आपका लिस्टेड है कंपनी तो आपको कहां बुलाना पड़ेगा, with in a city state बुलाना पड़ेगा। अगर आप अनलिस्टेड हो तो फिर कहीं भी हो सकता है। Can be anywhere, all the member advance. The annual general meeting must be held any day not national holiday during the year. मतलब कोई भी दिन हो सकता है नेशनल हॉलीडे को छोड़कर। तो यानी अगर लिस्टेड कंपनी है तो कहाँ बुलाएंगे? जहां पर रजिस्टर्ड ऑफिस है इस ऑफिस में बुला लो। अगर उस ऑफिस में नहीं बुला सकते तो कहाँ बुलाओ? आसपास का कोई एरिया देख लो, ठीक है। सिंपल सा एग्जांपल ले, जैसे शादी का एग्जांपल ले लो। शादी होता है, अरेंज मैरिज है उसी जगह होता है, लव मैरिज तो फिर अनलिस्टेड कंपनी हो गई, वो तो, वो तो जहां मर्जी भाग के कर लेंगे शादी, ठीक है। तो उस सिचुएशन में क्या रहता है कि आसपास का एरिया लिस्टेड और अनलिस्टेड। आगे देखते हैं सर, नोटिस रिक्वायरमेंट। क्या मीटिंग के लिए नोटिस की जरूरत है? जी हाँ, और सिर्फ नोटिस नहीं, एटलीस्ट 21 डेज का क्या होना चाहिए, पहले मिलना चाहिए स्टार्ट होने से। तो कहता है company must give at least 21 written notice, ये गैप आ गया, नोटिस और through electronic mode call annual general meeting. अब नोटिस हम आपको पोस्टल वैलेट से भी भेज सकते हैं, हम आपको, अ, कुरियर के थ्रू भी भेज सकते हैं, हम आपको ईमेल के थ्रू भी भेज सकते हैं। Shareholder annual general meeting may be held within a shorter notice. अगर शॉर्टर नोटिस हो गया, मतलब कि 21 दिन नहीं मिले, उस केस में आपको एक इलेक्ट्रॉनिक मोड से given not less than 95% of the member entire vote. अगर 95% बैठे हुए व्यक्ति बोलते हैं चलने दो मीटिंग तो चल जाएगा, अदरवाइज मीटिंग कैंसिल, यानी अर्जेंट हो जाएगा, मतलब अगले किसी टाइम पे उसे बुलाया जाएगा। अब सर 21 डेज कैसे क्लियर है, इस पे केस स्टडी बहुत बनता है। वैसे मान लो आज तारीख है 1 तारीख, ठीक है, 1 तारीख को मैंने पोस्ट किया और आपको मिला ठीक, आपको पोस्ट मिला 2 तारीख को, ठीक है, तो इससे 2 तारीख को छोड़ दीजिए, आपको पोस्ट कब मिला? 2 तारीख से, तो 2 तारीख को आप छोड़ दीजिए, इसके बाद 21 दिन आपको काउंट करना है, यानी 1 और 2, यानी टोटल आपको 23 तारीख को मीटिंग, 23 नहीं 21 के 24 तारीख को आप मीटिंग होल्ड कर सकते हो। अगर आपने बोला कि भाई मीटिंग 22 को हो गई तो वो कौन सा हो गया, शॉर्टर नोटिस। उस केस में आपको कितने दिन का परसेंट कंसर्न लेना पड़ेगा, 95%। अलग अलग है पेड अप कैपिटल, और वो आगे देखते हैं अभी। इसके बाद क्या डिफॉल्ट, तो देखिए अगर डिफॉल्ट होंगे आप, यानी आप मीटिंग नहीं बुला पा रहे हो, तो क्या होगा? If default is made holding annual general meeting, अगर आप एनुअल जनरल मीटिंग को करने में डिफॉल्ट हो जाते हो, द ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल कौन होता है? गवर्नमेंट होता है। Government application of any member of the company, कहता है ट्रिब्यूनल मे और the application of any member, या फिर कोई मेंबर, या तो गवर्नमेंट बुला लेगा इस मीटिंग को या कोई मेंबर बुला देगा। कॉल और direct the calling of annual general meeting, ये बुला सकते हैं। The company and give the consent, company क्या करेगी? अपना कंसेंट देगी। और डायरेक्टर द ट्रिब्यूनल थिंक, और डायरेक्टर को लगता है या फिर directors as a tribunal, tribunal एक डायरेक्टर की तरीके से सोचेगी कि अगर ये ठीक है मेंबर बुला रहा है तो बुलाया जा सकता है। In relation to calling, holding and conducting of the meeting, जो मीटिंग रखा जाएगा, क्योंकि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो हो गई फेल, अब कौन बुला रहा है? ट्रिब्यूनल और shareholder. The director that have been given include only one member of the company present person may proxy shall be deemed to be constitute of the meeting. अगर ऐसा हुआ ना, तब आपका, मैंने बोला था ना पाँच मेंबर चाहिए, एक मेंबर भी बैठा है तो मीटिंग चल जाएगा, प्रॉक्सी भी बैठा है तो मीटिंग चल जाएगा उस केस में, ठीक है। A general meeting held shall be deemed to be annual general meeting of the company. If default made holding meeting of the company according with the section 96, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग की सारी बातें बताता है, अगर उसको डिफॉल्ट करता है तो in complying with the any director of tribunal, कहता है डायरेक्शन, डायरेक्शन दे सकता है with any direction of the tribunal. Company को क्या डायरेक्शन देगा? एवरी ऑफिसर को कंपनी के जो डिफॉल्ट हुए हैं पनिशेबल, उसको पनिश किया जाएगा। कितने रुपए से? लाख रुपए आपकी पेनल्टी हो जाती है, और जितने दिनों तक आप डिफॉल्ट रहे हर दिन का पाँच हजार रुपए के पेनल्टी और लगने वाला है। एक लाख रुपए तो लग गया, और आपने मान लो बीस दिन लेट कर दी तो बीस दिन इंटू में पाँच और एक लाख रुपए दो लाख, किस पे? दस डायरेक्टर है तो दसों डायरेक्टर पे फाइन लगाया जाएगा, ये सभी डायरेक्टर के ऊपर इसमें फाइन लगाया जाएगा। तो ये था हमारा डिफॉल्ट हो गया तो आपके ऊपर क्या पेनल्टी है, ठीक है।